जय हिंद। यूपी में एएसआई और एसआई दोनों पद पे वैकेंसी आई हुई है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इस फॉर्म को भर रखा होगा। मैंने अपने चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे एक इंटरव्यू पब्लिश किया है, जिसमें बाकायदा एक एएसआई का मैंने इंटरव्यू लिया है, सब कुछ के बारे में हमने बात किया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि उस वीडियो को आप लोग देख चुके होंगे, नहीं देखे होंगे तो जाइए देखिए, पूरा फुल डिटेल में हम लोगों ने बात किया है, ए से लेकर जेड तक, मतलब तैयारी से लेकर और नौकरी में क्या क्या कैसे होता है, सब कुछ बात किया है। तो उस वीडियो को जाकर आप लोग देख लीजिए। इस वीडियो में मुख्यतः हम लोग तैयारी से रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। काफी ज्यादा कमेंट आ रहा और स्पेशली बुक लिस्ट के बारे में, कौन कौन सी रिकमेंडेड बुक है और जो भैया सिलेक्ट हुए हैं उन्हीं से बाकायदा बात करके और ये मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं। ऐसे एएसआई एसआई तीन तरह की वैकेंसी है, तीनों आदमी से बात करने के बाद ये वीडियो आपको देखने को मिल रहा है और समझ लीजिए कि काफी हेल्पफुल होने वाला है वीडियो, पूरा देखिए। सेल्फ स्टडी से नौकरी ले लोगे यार, ठीक है। और कितना अंतर है एक सिपाही की तैयारी से, ये भी आप समझ जाओगे। देखो इसमें क्वेश्चन जो है चार पार्ट में पूछा जाता है, पेपर एक ही होता है। एसआई एएसआई के लिए पेपर एक ही होता है, पचास पचास क्वेश्चन रहता है। हर पार्ट में जो है पैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी होता है, पैंतीस परसेंट लाइएगा तब भी पास होइएगा, ये सब कुछ जानते होंगे आप। अब देखिए मैथ का, मैथ का हम बात करें तो मैथ में पचास क्वेश्चन आता है। और भैया जो दरोगा का पेपर होता है ना, उस तरह का पेपर नहीं होता है मैथ का। जैसे दरोगा के पेपर में एडवांस से क्वेश्चन पूछता है, इसमें एडवांस से क्वेश्चन ना के बराबर पूछता है, सारा अंक गणित से क्वेश्चन रहता है। मतलब जो सिपाही का पेपर आप देखते हो ना, कांस्टेबल पद के लिए जो पेपर आप देते हो, जस्ट लाइक उसी तरह का क्वेश्चन आपको इसमें मैथ में देखने को मिलेगा अंक गणित से। लाभ हानि, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, एलसीएम, एचसीएफ, नंबर सिस्टम, इसी सब से जो है आपका क्वेश्चन रहता है। पचास क्वेश्चन मैथ से रहेंगे। तो यदि आपका मैथ का बेसिक ठीक ठाक है ना भैया, तो आप जो है बेकायदा मैथ निकाल सकते हो। और समझ लो कि ये स्कोरिंग सब्जेक्ट है, मैथ स्कोरिंग सब्जेक्ट है, रीजनिंग सब तो स्कोरिंग है, लेकिन मैथ रीजनिंग से ज्यादा से ज्यादा लड़के नंबर उठाते हैं। तो मैथ तैयारी करने के लिए यार राकेश यादव सर जो हैं उनका मैथ की किताब ले लो, क्लास पकड़ लो, पढ़ लो, बेसिक चीजें पढ़नी है, अंक गणित पढ़नी है। अगर अगर आप जो है किसी नौकरी की अगर एसएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तो उससे आराम से आपका काम हो जाएगा। तो मतलब कि बेसिक मैथ का आपका आपके पास जो है नॉलेज होना चाहिए। तो कोई भी सागिर अहमद, राकेश यादव या अभिनव सर, किसी का भी एक मैथ का अंक गणित का किताब ले लीजिए, प्रैक्टिस करिए, इसी से आपका काम हो जाएगा। और बाकी आप लोग, मैं उम्मीद करता हूं कि एएसआई एसआई का प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे, प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे तो आपको पता होगा कि कितना मेहनत पड़ रहा, ठीक। तो मैथ पर आपको जो है थोड़ी सी ज्यादा जोर लगने वाली है यदि आपका मैथ कमजोर है तो भाई, ठीक। अब बात करते हैं रीजनिंग का। तो रीजनिंग भी समझ लो कि थोड़ा सा सिपाही का जो कांस्टेबल का पेपर होता है उससे थोड़ा सा हाई रीजनिंग रहता है, लेकिन दरोगा का जो पेपर रहता है उससे नॉर्मल रहता है। मतलब रीजनिंग भी समझ लो कि जस्ट लाइक सिपाही वाला ही रहता है, जो सिपाही का पेपर दिए होंगे उनको पता होगा। तो बिल्कुल आसान, वर्बल नॉन वर्बल दोनों से क्वेश्चन आपका रीजनिंग में रहता है। तो इसमें भी आराम से 50 में आप तो जो है 45 प्लस ला दोगे, इसमें भी जो है 45 प्लस ला दोगे, आराम से क्वेश्चन सही करोगे। बात समझ रहे हो? क्योंकि ये दोनों स्कोरिंग है और इसमें आपको कम से कम 90-85 सही करना ही करना पड़ता है, तभी आपका रिजल्ट बनता है। तो रीजनिंग के लिए कोई भी आप बुक ले सकते हो। पूजा पब्लिकेशन का रीजनिंग का एक किताब आता है जिसमें आपको जो है वर्बल नॉन वर्बल दिया रहता है, तो उसको लेके और पढ़ सकते हो। या कुछ नहीं यार, रीजनिंग के लिए क्या करना है, प्रैक्टिस सेट लगाओ, उसी से तैयारी हो जाएगी। कोई तीर नहीं मारना है, सिर्फ प्रैक्टिस सेट 10 लगा दोगे ना, रीजनिंग बना लोगे। अब इतना बात जान लो कि जो यूपी पुलिस कांस्टेबल में रीजनिंग पूछा जाता है ना, समझ लो कि जितना रीजनिंग का टॉपिक है सारा क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। अरे भाई अब 50-55 जब रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हर टॉपिक है उसमें आ जाएगी, ठीक है। तो यही है। उसी तरह से जो है इसमें 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं एएसआई एसआई में। तो इसमें भी जो अगर आप 10 प्रैक्टिस सेट लगा देते हो ना, तो रीजनिंग का आपका यहीं से तैयारी हो जाएगा। इसमें आपको ज्यादा ध्यान नहीं लगाना है बाबू, बात समझ रहे हो। इस पे आपको ज्यादा ध्यान बिल्कुल नहीं लगाना है, इसको प्रैक्टिस सेट से आप कंप्लीट करिए और इसमें जो है जितना आप प्रैक्टिस करिएगा उतना आपका होगा, ठीक। तो बुक आप लोग समझ गए और तैयारी कैसे करनी है इसको समझ गए, कहाँ जोर लगाना है मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए जीएस आया। अब जीएस में क्या है कि जीएस में तीन चार तरह की चीजें पढ़नी पड़ती है भाई। नियम कानून भी पढ़ना पड़ता है, जो अधिनियम वगैरह है, पुलिस एक्ट, आईपीसी, सीआरपीसी, इससे भी जो दरोगा का जो जीएस पढ़े होंगे उनको बाकायदा पता होगा। तो समझ लो कि जो सब इंस्पेक्टर की भर्ती आती है यूपी में, उसी तरह का जीएस इसमें रहता है। अब यूपी का स्टैटिक जीके भी पूछेगा तुमसे, इसके साथ साथ जो है सारा पोर्शन है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इतिहास, भूगोल, नागरिक, सब कुछ से आपका क्वेश्चन रहेगा। उत्तर प्रदेश का स्टैटिक जीके हो गया, उसके बाद से उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर हो गया, फिर से जो है लास्ट डेढ़ साल का करंट अफेयर हो गया, इतना कुछ पूछता है। उसके बाद से पुलिस रेगुलेशन हो गया, आईपीसी, सीआरपीसी हो गया, नियम कानून हो गए। इससे कम ही क्वेश्चन रहते हैं, 10-12 के आसपास ही क्वेश्चन रहते हैं, लेकिन भैया रहते हैं, पढ़ना पड़ेगा। तो ये जो है आपका समझ लीजिए कि स्कोरिंग सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी पासिंग मार्क्स तो इसमें लाना ही होगा ना भैया। 15-17 क्वेश्चन तो सही करना ही करना पड़ेगा, तभी तो होगा। तो जीएस में आपको थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी भैया, करंट अफेयर देखते रहिए। और जीएस की तैयारी की बात करें तो लूसेंट से ही आपकी तैयारी हो जाएगी। कोई भी सामान्य ज्ञान का आपके पास बेसिक, चाहे किरण का हो, चाहे पूजा का हो, चाहे इसका हो, किसी का भी हो, आपकी लूसेंट से ही तैयारी हो जाएगी, समझ रहे हो, कोई बड़ी चीज नहीं है। लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा अधिनियम पे, रेगुलेशन पे, आईपीसी, सीआरपीसी पे, इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश के स्टैटिक जीके के लिए हो सकता है आपको एक किताब लेना पड़ जाए, ठीक है। हमारे पास तो किताब देखो, हमारे पास किताब इतना सारा है। अब मैं बताना चाहूं तो तुमको बता दूंगा, लेकिन ये किताब समझ लो कि खरीदोगे तो ज्यादा महंगा पड़ जाएगा और उसके बाद से ना होगा ये कि आपको ज्यादा दिमाग भी लगाना पड़ेगा, ठीक। तो इतना कुछ नहीं करना है, इंडिविजुअली बुक खरीद के लाओ और इंडिविजुअली पढ़ो, पढ़ने की जरूरत नहीं है इंडिविजुअली। अब इसमें जो है आप हिंदी के लिए चाहें तो अलग से किताब ले सकते हैं, रीजनिंग के लिए चाहे प्रैक्टिस सेट की बात मैं बात कर रहा हूँ, प्रैक्टिस सेट भी किरण पब्लिकेशन का मार्केट में अवेलेबल है, आप इंडिविजुअली भी ले सकते हो, लेकिन उतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। आपका रीजनिंग मैंने बताया कि सेल्फ से हो जाएगा, ठीक है। और जीएस का मैंने बताया कि इसी का किरणे का ले लो, चाहे लूसेंट ले लो, चाहे क्राउन ले लो, किसी का ले लो, उससे पढ़ लो। अब पुलिस रेगुलेशन वगैरह का तो भाई आपको क्लास करना पड़ेगा, प्रैक्टिस सेट लगाइए, उससे जितना हो जाए, ऐसे भी कितना भी पढ़ लो यार तैयारी नहीं हो पाता है, ठीक है। ये प्रैक्टिकली मैं चीजें बता रहा हूँ। अगर पढ़ने चलोगे तो यार समझ लो कि मोटर एक्ट अधिनियम हो गया, आईपीसी हो गया, सीआरपीसी हो गया, पुलिस रेगुलेशन हो गया, ये सारा पढ़ोगे, इतना यार किताब है, समझ लो इतना मोटा किताब है, कितना पढ़ोगे, क्वेश्चन आएगा दो चार ना, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इस चीज को समझ गए, यहाँ पे थोड़ी सी आपकी ज्यादा जोर लगेगी भाई साहब, और इसमें कम से कम बीस क्वेश्चन आप सही करोगे, अठारह सत्रह अठारह तभी तो पास हो गए। तो इसमें पासिंग मार्क्स भी ला दोगे तो कोई बड़ी चीज नहीं है, आराम से हो, ऐसे हो जाता है यार, सबका निकल जाता है, तुम्हारा भी निकल जाएगा आराम से। अब आते हैं हिंदी पे। हिंदी का जो पोर्शन है इसमें कंप्यूटर प्लस हिंदी दोनों से क्वेश्चन रहता है, क्योंकि भैया इसमें टाइपिंग वगैरह भी है, कंप्यूटर के बारे में जानकारी चाहिए, सारा कंप्यूटर का ही खेल है, कंप्यूटर से क्वेश्चन तो पूछेगा ही। तो देखो हिंदी का तो वही बेसिक संज्ञा सर्वनाम विशेषण पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है ना, तत्सम तद्भव कारक और उसके साथ साथ आपका छंद रस, ये सबसे क्वेश्चन रहेगा। हिंदी का तो सिलेबस सबको पता है, नॉर्मल बेसिक जो दरोगा वाली हिंदी है वही पूछता है, ज्यादा अंदर से ज्यादा क्या हिंदी में है ये क्या है, बस हिंदी ग्रामर से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक। अब बात करते हैं कंप्यूटर का, यहाँ पे मामला फंस जाता है सबका कि कंप्यूटर से हम क्या पूछता है। तो देखो कंप्यूटर का जो बेसिक ज्ञान है, आप कंप्यूटर का चाहो तो आप किताब भी ले सकते हो, मैं चाहूँ तो आपको किताब भी दिखा सकता हूँ। देखिए ये किरण पब्लिकेशन का ऑब्जेक्टिव किताब है, इसको भी आप ले सकते हो, नहीं तो आप जो है आराम से नॉर्मली आपके पास लूसेंट है, क्राउन है, सामान्य ज्ञान का कोई भी किताब है, समझ लो कि पूरा बेसिक जो कंप्यूटर का फंडामेंटल क्वेश्चन होता है, सीपीयू, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहते हैं, फुल फॉर्म वगैरह हो गया, इन्वेंशन हो गया, सबसे फास्ट कंप्यूटर कौन हो गया, यही सब क्वेश्चन पूछता है। एक का दो का जो है आपका एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट से क्वेश्चन रहेंगे। इसके साथ साथ कुछ जो है अब ओ लेवल का सर्टिफिकेशन इसमें मांगा जाता है तो थोड़ा सा प्रोग्रामिंग से भी एक का दो का क्वेश्चन रहेंगे बस। तो कंप्यूटर हिंदी का इसी तरह से आपको सिस्टम देखने को मिलेगा। तो हिंदी के लिए आदित्य पब्लिकेशन का आता है या नॉर्मल बेसिक सामान्य हिंदी व्याकरण आता है, लूसेंट का आता है, कोई भी एक हिंदी का एक ही लेना, कोई भी लेना एक ही लेना, इससे आप तैयारी कर सकते हो बेसिक। और कंप्यूटर का मैंने बता ही रखा कि कंप्यूटर का नॉर्मल आप जो है या तो ऐसे कुछ बुक मिले आपको मार्केट में तो आप ले सकते हो, या आप जो है बाकायदा क्या बोलते हैं लूसेंट वगैरह से कंप्यूटर की तैयारी कर सकते हो, क्योंकि बहुत बेसिक पूछता है, उतना एडवांस नहीं पूछता। हाँ, कंप्यूटर प्रोग्रामर का जो वैकेंसी है उसमें भी एडवांस पूछता है, लेकिन इसमें बहुत नॉर्मल क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। ठीक, तो ये इस तरह से जो है आपका बुक लिस्ट हुआ और इस तरह से आपको तैयारी करना। देखिए कंसिस्टेंटली आप छह से सात घंटा पढ़ाई करिए, आपका काम बिल्कुल बन जाएगा। एक प्रॉपर जो है टाइम मैनेजमेंट बांध लीजिए और आपका एग्जाम जो है इलेक्शन के बाद मतलब कि जुलाई के आसपास होने की संभावना है। ठीक है, जुलाई में आपका दरोगा का भी वैकेंसी आने की संभावना है, जून जुलाई, जून, जून के लास्ट में, जुलाई में या अगस्त भी हो सकता है भाई, कोई एक दो महीना इन्होंने हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपका जो है पूरी पूरी संभावना है कि वैकेंसी भी आएगी और साथ साथ ये जितनी रनिंग में चल रही है वैकेंसी, इसका एग्जाम भी होगा। तो आप लोगों के पास दो ढाई मंथ का समय है, तो अपना समय मैनेजमेंट करिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। ठीक, डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाना है भैया, प्रैक्टिस सेट के बिना जो है आपका काम नहीं बनेगा। डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाइए, किसी भी पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, प्रीवियस ईयर लगाइए, उसके बाद लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित लगाइए, ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगाइए, ऑनलाइन भी बहुत सारा अवेलेबल है। कहीं से एक प्रैक्टिस सेट आपको लगाना ही लगाना है और बाकी मुख्यतः जो है आपको अपने सब्जेक्ट पे ध्यान देना है। फिर से मैं बता रहा हूँ, यदि आपने वो इंटरव्यू वाली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जाके जरूर देखें, तो ज्यादा आपको हेल्प मिलेगी।